Shefali, I want to do your tarot course. Sure Shefali, please share information. ठीक है, तो ये थोड़ा सा प्रश्न कुछ ऐसा है कि जिसमें सभी को थोड़ा सा पता होना चाहिए। शेफाली का प्रश्न है कि वो मुझसे जो है TarotReading सीखना चाहती है। मैं जब TarotReading जो है किसी को सिखाता हूँ तो एक उसके साथ जो है एक बहुत एक इंडिविजुअल लेवल पे जो है उसके साथ एक कनेक्शन क्रिएट करता हूँ। उसके लिए जो है एक तरह से एक गुरु और शिष्य का जो है एक रिलेशनशिप जो है उसके साथ क्रिएट होता है। वहाँ पे एक टीचर और स्टूडेंट से ज़्यादा जो है एक गुरु और शिष्य की बात जो होती है। नॉर्मली जो है जो स्टूडेंट और टीचर है वहाँ पे सिर्फ ज्ञान का जो है आदान प्रदान होता है और बात खत्म हो जाती है। लेकिन जब बात गुरु और शिष्य की होती है तो वहाँ पे जो है रिलेशनशिप बहुत गहरा जाता है। वहाँ पे जो है आप मेरी ऊर्जा के साथ जो है जुड़ते हो। वहाँ पे सिंपली जो है वहाँ पे सिर्फ ज्ञान का आदान प्रदान नहीं होता, वहाँ पे जीवन का आदान प्रदान होता है। वहाँ पे फिर जो है आपकी आध्यात्मिक यात्रा भी शुरू होती है। मुझसे जुड़ने का मतलब होगा, मुझसे जुड़ने का अर्थ होगा कि आप अपने लाइफ में जो है एक जीवित व्यक्ति को जो है प्रवेश दे रहे हो, एक जीवित गाइड को प्रवेश दे रहे हो, जो आपको गाइड करेगा, जो आपको रास्ता दिखाएगा, जो आपको छोटी से छोटी चीज़ के बारे में जो है आपको क्लैरिटी देगा। जब कुछ ऐसा समझिए कि एक तरफ जो है कृष्ण की गीता है और दूसरी तरफ कृष्ण खड़े हैं, तो क्या आप चुनेंगे? कृष्ण को चुनेंगे या कृष्ण की गीता को चुनेंगे? कृष्ण को चुनेंगे तो जितनी मर्जी गीताएं जो हैं वहां से जो है निकल आएंगी, लेकिन अगर सिर्फ गीता को चुन रहे हैं तो वहां पे सिर्फ टेक्स्ट है, वहां पे सिर्फ जो है एक इंफॉर्मेशन है। लेकिन इंफॉर्मेशन जिससे आई है अगर वो सोर्स का पता चलता है, अगर सोर्स के साथ जुड़ते हैं तो लाइफ जो है ट्रांसफॉर्म होती है। इसलिए पीछे किसी ने प्रश्न भी पूछा था, क्या क्या गीता रामायण पढ़ने से ज्ञान हो जाता है? पढ़ने से सिर्फ इंफॉर्मेशन आती है, ज्ञान असली जो है तब घटता है जब हम जीवित स्रोत के साथ जुड़ते हैं, और गुरु वो गाइड जो है वो आपको स्रोत के साथ जोड़ता है। तो सिर्फ ज्ञान लेना हो, सिर्फ इंफॉर्मेशन लेनी हो तो YouTube है, किताबें हैं, बहुत सारे सोर्सेज हैं। लेकिन अगर जीवन में उस विद्या को जीना हो तो फिर एक जीवित गुरु के साथ जुड़ना इम्पोर्टेंट है, एक जीवित कोच के साथ जुड़ना इम्पोर्टेंट है। और फिर वहाँ पे जो है हम एक समय के पार की स्थिति में जाते हैं, हम एक, एक जो है ऐसी स्थिति में प्रवेश करते हैं जहाँ पे जो है एक सिंक्रोनाइजेशन घटता है कि जो गुरु के भीतर घटा है, जो उस कोच के भीतर घटा है, वो सीधा जो है दूसरे को ट्रांसफॉर्म, उसको ट्रांसफर होना शुरू हो जाता है कि यहाँ पे अगर मैंने कुछ बोला, वहां पे जो है तुम्हारे साथ वो घटा।
बिल्कुल जिसको जिसको हम कहते हैं युगपथ, स्पॉन्टेनियस, कि यहाँ मैंने कोई चीज़ एक्सप्लेन करी, वहाँ तुम्हें जो है वहीं पे समझ में आई और उसको समझ ही नहीं आई, वो लाइफ ट्रांसफॉर्म कर गई तुम्हारी। तो ये तुम्हारी चॉइस है कि तुम क्या चाहते हो। जहाँ तुम्हें लगे कि कि एक ऐसे व्यक्ति के साथ जुड़ना, और फिर वहाँ सारी भाव की बात है। शेफाली जैसे पूछ रही है कि टैरो कोर्स की बात है, तो अगर किसी जीवित व्यक्ति के साथ जुड़ना है तो उसके साथ अगर भाव जुड़ता हो तुम्हारा, प्रेम अगर अगर उसके साथ तुम्हें महसूस होता हो कि उसके साथ उसकी ऊर्जा के साथ जुड़ने का तुम्हारा जो है वो अंदर से जो है एक भाव आ गया है, तो ज़रूर फिर एक पर्सनल लेवल पे जो है एक कनेक्ट कर सकते हैं। लेकिन सिर्फ अगर ज्ञान चाहिए, अगर सिर्फ वो इंफॉर्मेशन चाहिए, तो YouTube भरा पड़ा है, मेरी वीडियोस हैं फ्री में, वो सब कुछ अवेलेबल है। लेकिन जब तुम मेरे साथ एक पर्सनल लेवल पे जुड़ोगी तो वहाँ पे तन मन धन अपने आप को पूरी तरह से जो है एक तरह से डिवोट करना पड़ेगा उस प्रोसेस में, ताकि तुम्हारी जो है ट्रांसफॉर्मेशन हो सके। वहाँ पे कुछ बचा नहीं सकते, वहाँ पे अपने आप को पूरा चढ़ाना पड़ता है। और वो सिर्फ, मैं सिर्फ एक माध्यम हूँ, मेरे ज़रिए वो चीज़ जो है शायद घट जाए तुम्हारे लिए। तो अगर तुम्हारा समर्पण अगर आता है और अगर तुम मुझसे जुड़ते हो तो मेरे ज़रिए भी जो है तुम उस प्रभु के से जो है वो जुड़ पाओगे।